नमस्कार आप देख रहे हैं न्यू जिंडिया और आपके साथ मैं हूँ भानुज इक्षेत रुख करेंगे ख़वर का दुनिया में एक करोन लोग ऐसे हैं जिनका कोई देश में नहीं ऐसे में इन दिनों एनर्सी सुर्खियों में है तो वहीं भारत के लिए हालिया इस्तिती असहज करने वाली होगी नागरिक्ता के इस मामले ने पुरे भारत में बहस छेड़ दी है तो वहीं ग्रह मंत्रिय अमिश्याह के एक बयान ने लोगों में भै पैदा कर दिया है सरकार एनर्सी लाने वाली है अमिश्याह के आज के भासर ने इस पश्ट कर दिया है लेकिन साथ ही बहुत सारे सवाल खड़े कर दिये हैं कि आखिर उन लोगों का क्या होगा जो अपनी नागरिक्ता साबित नहीं कर पाएंगे साथ ही सवाल ये भी है कि आखिर एनर्सी का अंत क्या है चर्चा करेंगे लेकिन उससे पहले ये रिपोर्ट देखिए भारती जंता पार्टी के रास्टी अध्यक्ष और ग्रे मंतरी अमिर्शा ने पश्च्व बंगाल की कोलकाता में एनर्सी जागरुपता कारिक्रम में न सिर्फ एनर्सी का दिक्र किया बलकि उन्होंने ये सपस्ट कर दिया के एनर्सी लागू होने वाला है ग्रे मंत्री ने कहा कि मैं आपको इस पस्ट करना चाहता हूँ कि हम NRC ला रही हैं उसके बाद इंदुस्तान में एक फी गुस्पैठिये को रहने नहीं देंगे उन्हें चुन-चुन कर बाहर करेंगे बीजेपी सरकार NRC के पहले सिटीजन अमेंडवेंट बिल को लाने वाली है इस बिल के तहट भारत में जितने भी हिंदू, सिख, बौध, जैन, इसाई, शरणारती आए हैं उन्हें हमेशा के लिए भारत की नागरिकता दे दी जाने वाली है इतरो अभी अभी बंगाल के अंदर NRC के मामले पर पूरी बंगाल की जन्ता को गुमराह किया जाता है मैं आज इस मंच से भारतिय जन्ता पार्टी की नीती स्पष्ट करने आया हूँ बंगाल की जन्ता को सचाई बताने आया हूँ ममतादी कह रही है के NRC आते ही लाखो लाखो हिंदू सरनार्थी है उनको बंगाल पस्चिम बंगाल छोड़ कर जाना पड़ेगा मित्रो इससे बड़ा कोई जूठ नहीं हो सकता इससे बड़ी कोई जूठी बात नहीं आज मैं सारवज नीक रूप से बंगाल की जन्ता को अस्वास्त करने आया हूँ आये हुए सारे सरनार्थी हिंदू बहुत सीख जैन क्रिस्चन सबी सरनार्थी भाईयों को और विश हैस कर हिंदू सरनार्थी भाईयों और अस्वस्त करने आया हूँ क्यूंकि उनकी संख्या बहुत बढ़ी है कोई भी हिंदू- जैन- क्रिस्चन सरनार्थी जो यहां है उसको भारत की सरकार भारत छोड़ने के लिए मजबूर नहीं करने वाली है अमिशा ने ये तो इस पस्ट कर दिया कि किसी को चिंता करने की जरूरत नहीं है लेकिन साथ ही एक बड़ा सवाल भी खड़ा कर दिया कि हिंदू और ईसाइक को तो आप नागरिक्ता दे देंगे लेकिस सवाल ये है कि बाकी लोगों का क्या होगा उनके लिए सरकार ने क्या सूचा है अगर वे लोग अपनी नागरिक्ता थाबित नहीं कर पाए तो फिर कहा जाएंगे न्यूज इंडिया के लिए डेक्स्क से स्पेशल राकी सिंखल की रिपोर्ट तो एनर्सी के मुद्दे पर देस भर में घमासान चल रहा है हर जगे एनर्सी को लेकर एक डर है उन लोगों में जो बाहरी घुस पेंठी हैं जो सरनार थी है अब ऐसे में सवार उठता है कि असम के बाद क्या पश्चिम बंगाल में एनर्सी लागो करने की कभाएद तेज हो गई है क्यों पश्चिम बंगाल में ग्रह मंतरी कह रहे हैं कि एनर्सी लागो होने का डर उन्हें हैं जो हिंदू नहीं है इसका क्या मतलब माना जाए? सीधे सीधे उन्होंने कहा कि जो हिंदू हैं, जैन हैं और सिख हैं उन पर NRC का कोई असर नहीं पढ़ने दिया जाएगा, उनको डरने की कोई जरूरत नहीं है तरमूल कॉंग्रेस की ममता बनर जी पर भी उन्होंने निसाना सादा, उन्होंने कहा कि ममता बनर जी जूट फैला कर लोगों को डराने की कोईसिस कर रही हैं, NRC से डरने की जरूरत नहीं है उन्ने का कि जो हिंदू सरनार्थी हैं मंता बनर जी ऐसा कहती है कि उनको पनगाल छोड़ चूड़कर जाना पड़ेगा रागों होने के बाद तो इस पर स्पष्ट कर दिया अमिशाहने की जो भी हिंदू सरनार्थी हैं जो भी आईनर्सी के दायरे में हिंदू आएंगे जो पूर विधायक है रानी गंज टीम सी पश्ची मंगाल के बहुत बहुत स्वागत शोराब जी आपका नीज इंडिया पर इसके साथ कॉंग्रेस के प्रवक्ता भी शाहनवाज सेख हमाज साथ जुड़ गए है साथ जी बहुत स्वागत आपका नीज इंडिया पर जी नमस्ते जी सोहराब अली जी सबसे पहले सवाल आप से जब भी अनर्सी की बात आती है तो टीम सी को क्यों डर लगने लगता है टीम सी क्या जो आज हमिस्सा कह रहे हैं कि टीम सी जूट फेला रही है वो सही है अगर व बात्रब में एनर्सी लागू गा गुए और बीज टी वार इसकोदी कह रहे है कि यह नर्सी जो लागू यह सही नहीं हुए परने जो पर पहले जो नर्सी लागूपिया हो ही कलत होगया हूह उजकर फिर यह जिए नया संग बेली जोड़ने जोड़ने विवा कि पूरे देज में नार्टी लागों करेंगें और नार्टी लागों अगर करना है तो सच्चाई के साथ ना करना होगा जे सच्चाई के साथ और ये सीधा सीधा जब बात करते हैं कि हिंदु सानार्टी को सच्चाई क्या है यह कैसे तै होगा किस मानक के आधार परता होगा कि सच्चाई क्या है सीधा सीधी अमीज सा टार्गेट कर रहे हैं मुसल्मानों की सीधा सीधा अमीज सा टार्गेट कर रहे हैं तो सीधा एनार्टी की बात क्या चाहते हैं सीधा बोले की पट्टिम देश के अंडर में जितना मुसल्मान है तब यहां से चले जाएं तब एनार्टी से बाहर हो जाएं चलिए सीधा क्यों नहीं कहते हैं ठीक है सुराब जी अभी जवाब लेंगे इस पर डॉक्टर सुवाद सरकार हमाई साथ जुड़ गए हैं बीजेपी नेता हैं पश्चिम मंगाल के बहुत बहुत स्वागत हैं डॉक्टर सुवाद सरकार आपका नियुज़ इंडिया पार देखे जिस तरीके से भारत्य जंदा पार्टी देश में राजवीती कर रही है और जिस तरीके से नोडबंदी में मूगी घानी पड़ी और आज जो अर्थ विवस्ता की जो आलत है इसके बारे में सरकार को सोचने का आप समझी नहीं है मैं आपको एक्जाμबल देता हो का कराची पाकिस्तान में धुजराट के मुख्यमंतुरी विज़ी रूपाणी बरमा म्यानमार के मैं उनको जर्म odc Carl बेज देंगे अडवशी को कराची बेज देंगे जेश के लोग उसको मानेगा चुके आज भी देश की कादू परूसा परूसा है अगर सुप्रीम कोड नर्सी के पक्स में जो भी निने लेगा हम उसे स्विकार करेंगे चलिए ठीक है वारिजे जन्ता पाइटी की वोटों की दाजनी भी करनी है चुनाओ जब भी आता है तब उनको इस तरह के मुद्धे याद आते हैं और ये सिर्फ और तिफ लोगों को डर का माहौल देश में बनाने के लिए गरीज लोगों को भैबित करने के लिए ठीक है सुपाद सरकार के पास आउगा हम मैं तो क्या तो आपकी पार्टी सीधे सीधे क्यों नहीं कह देती कि हमारे टारगेट पर हमानिसाने पर मुसल्मान हैं देखिए अमीद भाई ने एकदम सीधा बात बोल दिया हम हलो जे जे अमीद भाई ने एकदम सीधा बोल दिया बात ऐसा है देखिए जो कॉंग्रेस वाले को वोड़ बैंक अभी चला गया और जो टी एमसी को जो वोड़ बचा है और वो सारे लोगों के डराते हैं भड़काते हैं ऐसे करके वो उसके पक्तमे भोड लाने के कुशिज करता है अभी तो बंगाल में इनार्सी के बात अभी नहीं चलता अभी तो हम पहले सीटीजेंसी एमेंडमेंट बील लाएंगे नाजरीकत शंशदन बील और देखिए पहले वो बील जब आये थे पार्लामेंट में लोक्षभा में पारिस हो गया लेकिन राज्य शबाव में पारिस करने नहीं दिया यह तो यह जब बंगाली हिंदू के बारे में यह अभी रोते हैं ना जिसारे उद्वास्तों को निकाल देंगे तो उसी समय वो कहां थे कहा लोक्षभा में रोक दिया लेकिन अभी लेकिन सुवाज सरकार जी अधर्य सबको जितने हिंदू वास्तों है सबको हम नागरी कट्र देंगे असम में जो एनर्सी आपने लागू किया है सुवाज सरकार जी सुनीजे असम में जो एनर्सी लागू हुआ है उसे आप ठीक तरीके से लागू हो गया है सुवाज सरकार जी चलिए ठीक है सुवाज सरकार जी जो आशाम में ऑने लागू किया आपकेश्पार्टी ने उसे ठीक तरीके से मांते है वो सही तरीके से लागू हुआ है क्या कौन कौन और समय जो एनरसी लागू हुआ वह राजिप राटी के साथ इसको इसमें लाकों बंगाली हिंदों को निकाल दिया गया आपको पता है वीजे पी कह रहे हैं कि NRC लागू होना जरूरी है यह अपनी वोट बैंक देख रहे हैं आपी ने पहले इनको वोटर आइडि कार्ड दे दবیا अपनी वोट बैंक बना ली और अब जब नर्सी लागू हो रही है तो आपको दर्द हो रहा है है लो हम लोग तो बिदान सबब में पास करके की सीजा कह दिया है पच्चिम बंगाल बिदान सबब में पास हो जया के नाज़ी पच्चिम बंगाल में लागो नहीं होगा जे कैसे रोकेंगे आप पर्षिम बंगार में लागू नहीं होगा हो कैसे कर लेंगे लागू आप कैसे रोकेंगे हम लोग तो पर्षिम बंगार में लागू होने देंगे जे जिस तरह से बिल पास कर दिया डक्टर सुवाद सरकार लागू नहीं होगा पश्चे मंगाल में विल किसी भी तरीके से कैसे आपकी सरकार इसको लागू करेगी क्या जी क्या बताएं टीमसी कह रही है कि पश्चे मंगाल में आप किसी भी तरीके से लागू नहीं कर सकते हैं इस विल को हम जरूर करेंगे पहले शुनिये हम पहले सिरियंसी एमेंडमेंट बील के अनुशार लौ के अनुशार सारे हिंदू वो दो क्रिश्चन सब को सारे हिंदू को सारे हिंदू को हम मुसल्मानों को छोड़ देंगे क्या मुसल्मानों को छोड़ देंगे इस मिल में शुटिए ना मुस्ल्मान जो मुस्लमान जो पहले से आए उसको तो हम जरूड देंगे तो अमिस्था तो ऐसा कह नहीं रहे हैं वो तो कह रहे हैं हिंदों को घबराने की जरूद नहीं आपका इस्टेंड है या पार्टी के स्टेंड है तो तो अमिस्ता ऐसा क्यों नहीं कहते हैं अमिस्ता ने तो साब बोल दिया कि हिंदूओं को घबरानी की कोई जरूत नहीं है बंगाली हिंदूओं को पूरा बात नहीं समझा पूरा बात नहीं समझा हम हाँ चलिए ठीक है अभी तो यह बीजे पर अपनी वोट बेंट बचा रही है नर्सी के जरी है इंदूओं को टड़ाते है ज्यादा देखिए मैं आपको सपर्ट कर दूँ कि यह जो सरकार बनी है 30% वोट लाकर सरकार बनी है 70% लोग आज भी देश के इनके खिलाफ है तो जो यह चस्मा पहिन कर लोगों को देख रहे हैं इंदूओं सल्मान के दारे में देश के कानून के दारे में किसी भी कानून को लागू करने के लिए इंसानियत को उपर रखने की जरूत है जो गरीब लोग है पिछले तो आपकी सरकार ती आपने क्यों ने लागू किया सही तरीके से? सुराव अली जी बीजेपी कहती है कि हम किसी भी तरीके से लागू करवा देंगे पश्चिम बंगाल में टीम सी इसको रोक नहीं पाएगी और हम मुसल्मानों को भी लेंगे ये कहना है डॉक्टर सुबाद सरकार का मसल्मानों को भी इसमें रखा जाएगा आप कहते हैं मुसल्मानों को टार्गेट कर रहुए है बीजेपी वोर experiencing पैटयों के पैट हैं, जो पैले से जो रहते are पाथी हैं, उसका कोई टर्गेट नहीं उसको य बेटा पोड़ा, उनका हम रखेंगे W भूसपेटियों में हिंदू नहीं हैं। हिंदू पेतियों में हिंदू नहीं है। हिंदू पढला मिल्स के तो हला हम वा की दों करकिक रहा है। सरकार जी नहीं है थर्फ है। पैसा जाएगा आप लोग देस को बरबाद कर रहे हैं इतने दिनोंसे कर रहे हैं उसको हम खतम कर दिया देस का बरबादी करने का जो बर्म जब कर रहे हैं चलिए सौराब अभा करने इतना वैसा जाता है कास्मीर के गरीब को कुछ नहीं मिलता लगाक में कुछ नहीं जाता क्या होता है चलिए सौराब अलीजी मेरे सवाल आप से है क्या सरणार्थी और घुसपैटियों को मिक्स करके कंफ्यूजन पैदा करने की एकोसिस की जा रही है बिलकुल बिलकुल आप आपकी नेजर में सरणार्थी कौन हो गुसपैटियों कौन है किसको आप गुसपैटियों मानते हैं किसको सरणार्थी मानते हैं सब लोग यहीं के नाजरिक हैं यह बीजेटी वाले लोग कहते हैं गुसपैटियों यह लोग कहते हैं यह लोग कहते हैं आज देश के अंदर में सब लोग सांसी से रह रहे हैं उसको आसांस में बदलना चाहते हैं, आसांस करना चाहते हैं, और हमिस्ता बोलते हैं कि मुसल्मानों को नहीं रहने देंगे पर देख के अंदर, हमिस्ता तो एक कहते हैं कि मुसल्मानों लोग को भगा हो यह से, वो हमिस्ता का टायरिक आरो यह पहुतना ही हिंदु का है कि मुसल्मान का है यह मुसल्मान रखेंगे लेकिन कासव के मुसल्मान उसको हम नहीं रखेंगे लेकिन जो कासव है इसको रखेंगे क्या इसे लोग को रखेंगे क्या जैसी मुहमत के रखेंगे क्या पहले निकाने के लिए सुभाज सरकार जी गुस्पेटिया कौनों सरारार थी कौन बीजेपी की नजर में अरे जादा गुस्पेटिया तो है जो हमारे बाहर से मुसल्मान लोग आते है बाहर से कोई कागर जाते है उसका पस नहीं है कुछ नहीं कर सकते है इसके कारण कुछ नहीं कर सकते है कंश्विजन की क्या वोट वेंक इसके लिए वोट वेंक देखा जा रहा है सांगूती बटेर उने की कोसिस की जा रही है देखे सरकार की नियत में खोड निजर आ रही है जिसा के महात्मा गांदी ने कहा था कि इस देश के हिंदू मिसल्मान मेरी दोनों आखों की तरह है एक मेरी आख हिंदू को भी उसी निजर से देखेगी और दूसरी आख मुसल्मान को उसी निजर से देखी तो महात्मा खांदी के संदेश को हमें अपने जीवन में उतारने की जरुद नहीं है और सरकार का जो रवईया है नियत जो तरीका है आपको देखे न सरकार सिधा-सिधा यह वेस्वंग्डाल की सरकार अपने कबजे में करना चाहती है बीजेपी वहाँ पर सरकार बनाना चाहिए और सिर्फ और सिफ election oriented मुद्दा है election खतम होगा यह मुद्दा भी यह लोग खतम कर देंगे सिर्फ और सिफ हमारा सिवत्रा इतना कहना है सरकार से कि सरकार को 30% वोत मिले है इस देश की 70% आबादी आज भी उनके खिलाफ है इस देश में 30 करोड से अधीक अलग संक्या की देश में रहते है उनकी भावनाओं को अभी ख्याल लखना चाहिए सरकार को और सुविधान के दायरे में किसी भी कानून को लागो करना चाहिए यह हमारी बात है सरकार के लिए चलिए ठीक है वक्त इजाज़त नहीं देता फिलाल चर्चा को आगे बढ़ाने के लिए डॉक्टर सुवाद सरकार बहुत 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 शुक्रिया आपका हमारी साथ जुड़ने के लिए शोहराव अलिया आपका बहुत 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 शुक्रिया और सैनवा सेख जी आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया हमारी साथ चर्चा में सामिल होने के लिए तो NRC पर अमिश शाह का कहना है कि हिंदों को गवरानी की कोई जरुवत नहीं है अब इसके क्या माइने निकाले जाएं ये देखने वाली बात होगी तो वहीं TMC कहती है कि कि किसी भी हालत में पशिम बंगाल में NRC को लागू नहीं करने दिया जाएगा इससे BJP लोगों की सह हन भूती बटोर कर उसे अपना वोट बैंक बनाना चाहती है अब आगे क्या होगा ये देखने वाली बात होगी फिलाल हमारी इस चर्चा में इतना ही दीजे जाजत नमस्कार अब ही शादी हुई है और जल्सकार